सास बहु का जगडा अनामिका की सास पुषपा अपनी बहु को कुछ खास पसंद नहीं करती थी और इसी लिए दोनों सास बहु में आए दिन जगडा होता रहता था सास बहु की जगड़े की चक्कर में अनामिका की पती मोहित की जिंदगी मुश्किल में पड़ गई थी बिचरा बार-बार माँ और बीवी के जगड़े को सुल जाता ही रहता था लेकिन दोनों समझने का नाम नहीं लेती थी वैसे तो सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था लेकिन एक दिन अनामिका और पुश्पा के अंदर जोरदार जगड़ा हुआ और बात कुछ इस तरह थी बहु मैंने तुम्हे कल अपनी एक साड़ी धोने के लिए दी थी हाँ ममी जी वो साड़ी धोकर मैंने आपकी अलमारी में रखती है उसे की बात कर रही हूँ मैं जरा देख तो इस साड़ी को देख कर किसी भी तरह से लगता है ये धुली हुई है अरे ममी जी मैंने आपकी साड़ी वोशिंग मर्शीन में अच्छे से धोकर सुखा कर आपकी अलमारी में तह बना कर रखी थी आपकी तो नकरे खत्म ही नहीं होती अरे कैसे बात कर रही है मुझ से मेरा नकरे अरे मुहीत जरा ये देख तो बहु होकर मुझे जवाब देती हो एक तो गंद एक अपड़ उठा कर अलमारी में रख दी है उपर से क्या है जी कि तरह कचर कचर बोली जा रही हो अरे ममी जी आपको समझ में नहीं आता क्या मैंने साड़ी धोकर रखी थी धोकर रखी थी तो फिर इतनी गंदी क्यों लग रही है मुझे क्या बता ममी जी आप इस पर इस तरह तेल और घी की चिकनाए के दाग लगा कर लाएंगी तो ये मेरी जम में दारी थोड़ी ना है अरे तो हाथ से दोना चाहिए था ना मैं आपकी बहू हूँ नाकरानी नहीं जो एक अपड़ा रगड़ रगड़ कर हाथ से दो दूँगी आपको पहन नहीं है तो पहन ये नहीं तो रख दीजिए तुझे तो मैं अच्छे तरह बताऊँगी मुझे जवाब देती है एक दिन सुबह के वक्त अरे अनामिका मेरी वाइट शट कहा है आज आफिस में बहुत बड़ा प्रेजेंटेशन है और मुझे वो वाइट शट पहन कर जाना है मुझे पता है आपने मुझे दो दिन पहले ही बता दिया था और आपकी शट मैंने धोकर अच्छी तरह आयन करके अलमारी में लगा दी है जाए वहाँ से ले लेजिए अनामिका ये तुमने क्या किया ये देखो शट पर लिपस्टिक का दाग लगा हुआ है और ये तो एक जिगह से जल भी गई है नई ने मुहित ऐसा नहीं हो सकता मैंने तो तुमारी शट ठीक से इस तरह करके अलमारी में लगाई थी तो फिर ये जल कर से गई अपने आप अलमारी में लटके लटके थोड़ी ना जल जाएगी पर मुहित मुझे अच्छी तरह याद है देखो अपनी गलती को चुपानी की कोशिश मत करो और अगर शट जल भी गई थी तो तुम्हें पहले बताना चाहिए था ना मैं नई शट लेकर आ जाता अब एन वक्त पर शट कहां से लेकर आऊँ मेरा इतना इंपोर्टन प्रेजेंटेशन था सब कराब उचाएगा अरे बेटा क्यों परईशान होता है ये देख, मैंने तेरे लिए पहले से ही एक नई वाइट शट लाकर रखी है लेकिन ममी, आप मेरे लिए वाइट शट क्यों लेकर आई थी? मुझे पता था, तेरा प्रेजेंटेशन होने वाला है और अपने इस बहु पर तो मुझे बिलकुल भी परोसा नहीं क्या पता मेरी जाड़ी की तरफ तेरी शट भी गंदी करके रख देती और देख वही हुआ ना बिटा सारी टैंशिन छोड़ और ये नई शट पहन कर जा थांक्यू ममी, आज तो आपने बचा लिया मुझे अरे अनामिका जानती हो आफिस में मेरा जो दोस्त है न अमर आज उसका बड्ड है और उसे तुम्हारे हाथ का चॉकलेट केक बहुत पसंद है थोड़ा सा बना कर टिफिन में रख दो ना प्लीज हाँ, क्यों नहीं मैं बहुत अच्छा केक बना कर अपके दोस्त के लिए रख दूँगी तुम्हारे हाथ का खाना खाकर तो वैसे ही मेरे ओफिस के सारे लोग इतनी थारीफ करते है क्या बताओ प्लीज, एक अच्छा सा केक और बना दो मेरी तो आफिस में शान बढ़ जाएगी अनामिका केक बनाने के लिए रख दीती है पुश्पा चुपचाप जाकर उस पे धेर सारा नमक डाल दीती है देख हमर, तेरी भावी ने तेरे लिए चाकलेट केक बना कर भीजा है तुझे बहुत पसंद है ना यार तुबहुत किस्मत वाला है भावी इतना अच्छा खाना बनाती है और साथ में केक भी, वैसे भावी को थेंगे बोलना थेंग्यो बाद मैं, पहले तो ये केक खा कर देख बहुत मैनत से बनाया है अनामिका ने अरे यार, इस केक में तो बहुत सारा नमक है लगता है भावी ने शक्कर की जगए खुब सारा नमक डाल दिया है अरे मोहेद, तू तो अपनी बीवी की कुकिंग की बहुत तारीफ करता फिरता है जरा पूछना अपनी बीवी से, केक में नमक कब से डलने लग दया क्या यार, तुझे भी मेरा ही जनम दिन मिला था बिगाने के लिए केक नहीं लाना था तो मत लाता, कम से कम मुझे इस तरह नमक वाला केक तो नहीं खिलाता अरे नहीं यार अनामिका ऐसा नहीं कर सकती जरूर कुछ गडबड होई होगी घर जाने के बाद अनामिका, अगर तुम्हारा केक बनाने का मन नहीं था तो ना मना थी, लेकिन मेरी बेज़़धी करवानी की क्या जरूरत थी अरे, आपकी बिलसती, यह अब क्या कहने है मैंने तो सुबह आपको इतने अच्छे तरीके से कीक बना कर दिया था हाँ, लेकिन उसमें इतना सारा नमक डाल दिया था कि आज आफिस में मेरा अच्छा खासा मजाग बना है मेरे सारे दोस्त हस रहे थे मुझ पर अरे, बेटा, मैंने तो तुझे पहले ही समझाने की कोशिश की थी एक नमबर की गयर जिम्मेदार है यह लड़की कोई काम ठीक से नहीं करती उस दिन भी गंदी साड़ी रखती थी मेरी हलमारी में और जूट बोल रही थी कुछ दिनों के बाद अनामिका देखो, मैंने अपना लैटाप चार्जिंग पर लगाया है उसे अच्छी तरह चार्ज होने देना मेरी एक अरजन मीटिंग है, प्लीज बीच में से हटाना मत हाँ, हाँ, ठीक, है मैं नहीं हटाऊंगी पुश्पा चुप चाप से जाकर चार्जिंग का बटन बंद कर देती है, थोड़ी दिर बाद अरे, ये लैटाप चार्ज क्यों नहीं हुआ और ये बटन किसे आउफ कर दिया अनामिका, इधार आओ क्या हुआ, क्यों चिला रहे है इतना अनामिका, मैंने तुमसे कह था ना मेरा लैटाप चार्जिंग पर लगा हुआ है मेरी अर्जन मीटिंग है, तुमने इसका स्विच आफ क्यों कर दिया अरे, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया मैं क्यों स्विच आफ करूँगी कुछ दिनों से देख रहा हुआ नामिका तुम मेरा हर काम भी गाड़ दिती हो देखो, यह अच्छी आता थी कम से कम तुम्हें इस बात का तो ध्यान रखना चाहिए था कि मेरी कितनी important meeting थी आप क्या करूँगा मै I'm sorry Mohit लेगन सच में मैंने जान बुच कर कुछ नहीं किया अगर जान बुच कर नहीं किया तो क्या सब कुछ अपने आप हो जाता है कभी मेरी shirt जल जाती है कभी cake में नमक डल जाता है आप मेरी बात क्यों नहीं सुनते मैंने जान बुझकर कुछ नहीं किया फिर से वही बाद कितनी बार तुम मैं समझा चुका हूँ इस तरह मेरा काम बार बार मत बिगाडा करो तुम जानती हो मुझे कितनी प्रॉब्रिम होती है आफिस में तो पहले ही बेज़दी करा चुकी हो और अब ये मीटिंग ये भी मेरे होट से निकल गए अनामिका की समझ में कुछ नहीं आता कि आखिर उसके साथ ये सब क्या हो रहा था और क्यों हो रहा था फिर कुछ दिनों के बाद मुहित अपने आफिस से कुछ फाइल लेकर घर आता है अनामिका ये कुछ फाइल हैं इना संभाल कर रख दो और प्लीज इस बार ध्यान से कोई गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए नहीं मुहित कोई गड़बड़ी नहीं होगी मैं सारी फाइल्स अलमारी में लॉक करके रखूँगी और चावी अपने पास रखूँगी अनामिका जर आलमारी की चावी तो देना क्यों ममे जी आपको क्या काम है उसमें मुहित की जरूरी फाइल रखी है और मैं नहीं चाहते कि इस बार कोई भी गड़बड हूँ पता नहीं कुछ दिनों से हर काम खराब हो जाता है अरे मुझे उसमें से पैसे निकालने है और उसके बाद ले लेना अपनी चावी मैं खा नहीं जाओंगी तुमारे पती की फाइल अनामिका को अपनी सास पर शक होता है चावी देने के बाद वो चुप-चाप छुपकर अपनी सास की हरकत देखती है ये फाइले उठा कर डस्ट बिन में डाल देती हूँ फर देखना कैसे मोहित इसकी खबर लेगा इस बार तो छोड़ेगा नहीं से वैसे भी पहले मैंने जो कुछ भी किया है उसके वचा से अच्छे खासी डाट पड़ी है मसा आ जाएगा अच्छा तो ये बात है सारा काम ममी जीक बिगार देती है वो भी इसलिए क्योंकि मेरा उनसे छगड़ा हो गया है सास की जाने के बाद अनामिका मोहित को बुला कर लाती है क्या हो आनामिका, क्या दिखाना है ये देखे, आपकी फाइल डस्ट मिन में पड़ी हुई है इसलिए तो कहा था, संभाल कर रखना और तुमने उठा कर ये फाइल डस्ट मिन में डाल दी मैंने नहीं, तुम्हारी ममी ने डाली है मुझसे बदला लेने के लिए, ताके तो मुझे डाटो और अगर मैंने डाली होती, तो मैं तुम्हें दिखाने के लिए बुला कर तो नहीं लाती ना सही कह रही हो, मैं अब भी ममी से जाकर बात करता हूँ थोड़ी दिर बात ममी, सच सच बताईए, मेरी फाइल अलमारी में से निकाल कर डस्ट बिन में आपने डाली थी ना अरे, अपनी मा पर इल्जाम लगाता है, शर्म नहीं आती तुझे मैं अल्जाम नहीं लगा रहा हूँ ममी, जो सच है वही पूछ रहा हूँ अप जल्दी से बताईए, आपने ऐसा क्यों किया अरे, तो क्या करती, तेरी बीवी मुझसे जगडा करती है, उल्टे सिधी जवाब देती है मुझे उससे बदला लेना था अरे, ममी, लेकिन आप दोनों के जगड़े के चक्कर में मेरा कितना नुकसान हुआ है, ये कभी सोचा आपने? ममी जी, अगर आपका बदला पूरा हो गया हो, तो आइंदा ऐसी कोई हरकत मत करना, क्योंकि अब आपके सचाई हमारे सामने आ चुकी है ये तो वाक्त ही बताएगा, मैं क्या करूँगी और क्या नहीं? ममी जी, कहाना आप ऐसा कुछ नहीं करेंगी? अरे, मैरी जो मर्जी आएगी, वो मैं करूँगी मेरा सर घुम रहा है, सास महु के जगड़े में मेरी जिन्दगी का तो कच्रा हो गया है, कच्रा अरे, मैं करूँगी जो नहीं करूँगी